नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे हजारी प्रसाद द्विवेदी का साहित्यिक परिचय। हिंदी साहित्य में जाना पहचाना नाम है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। तो आइए इनके बारे में और इनके साहित्य के बारे में विस्तार से जानते हैं। सबसे पहले हम इनके जीवन के बारे में जानेंगे। इनका जन्म सन 1907 ईस्वी में हुआ और कौन से गांव में हुआ? आरत दुबे का छपरा नामक गांव में हुआ। और ये कहाँ पर स्थित है? ये उत्तर प्रदेश में स्थित गांव है आरत दुबे का छपरा। इनकी माता का नाम ज्योतिषमती द्विवेदी था। इनके पिता का नाम अनमोल द्विवेदी। इनकी शिक्षा की अगर बात करें तो प्रारंभिक शिक्षा इनकी घर पर ही हुई और किस भाषा में हुई? संस्कृत में, यानी प्रारंभिक ज्ञान इन्होंने संस्कृत भाषा में प्राप्त किया। उसके पश्चात इन्होंने शास्त्री की परीक्षा उत्तीर्ण की और वो कहाँ कहाँ से की? काशी संस्कृत महाविद्यालय से और 1930 ईस्वी में काशी हिंदू विश्वविद्यालय से ही इन्हें ज्योतिष आचार्य की उपाधि भी इन्होंने प्राप्त की। यानी शास्त्री की परीक्षा भी वहीं से की और ज्योतिष के जो उपाधि प्राप्त किया, ज्ञान प्राप्त किया, वो भी काशी हिंदू विश्वविद्यालय से किया। उसके पश्चात उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में इन्हें पीएचडी की मानद उपाधि दी। किसने दी? वो भी काशी हिंदू विश्वविद्यालय के द्वारा ही प्रदान की गई। इनके अगर कार्य क्षेत्र की बात करें तो वैसे तो ये एक लेखक के रूप में प्रसिद्ध हैं, लेकिन 1940 ईस्वी में शांति निकेतन में हिंदी के अध्यापक पद पर ये नियुक्त हुए थे। 1950 ईस्वी में काशी हिंदू विश्वविद्यालय में ही हिंदी विभाग के प्रोफेसर एवं अध्यक्ष बने और 1960 ईस्वी में पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ में ये प्रोफेसर के रूप में नियुक्त रहे। उसके पश्चात इनके निधन की अगर बात करें तो सन सत्रह सन उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में इनका निधन या देहांत हो गया। तो ये इनके जीवन के बारे में है, इनकी शिक्षा, इनके माता-पिता और इनका जन्म और इनकी मृत्यु। तो ये आप बहुत अच्छे से ध्यान में रखेंगे। जो एक एक नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं उनमें भी पूछ लिया जाता है, किसी के जीवन से कोई जुड़ा हुआ प्रश्न कई बार पूछ लिया जाता है, तो ये आप बहुत ध्यान से करेंगे। इसके बाद है इनकी रचनाएं। देखिए, जो द्विवेदी जी हैं उनकी पहचान एक समीक्षक के रूप में भी है, एक आलोचक के रूप में भी, एक निबंधकार और उपन्यासकार के रूप में भी वो हिंदी साहित्य में अपना विशेष स्थान रखते हैं। तो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए हम इनकी रचनाओं के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो है समीक्षात्मक ग्रंथ। जो समीक्षा की है जिन ग्रंथों में, उसमें सबसे पहले है सूर साहित्य, हिंदी साहित्य की भूमिका। हिंदी साहित्य से जुड़े हुए इनके तीन पुस्तकें या तीन ग्रंथ विशेष रूप से महत्व रखते हैं हिंदी साहित्य में, जो हिंदी साहित्य की भूमिका है। और इसके साथ साथ अगर देखें हिंदी साहित्य का आदिकाल और हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास, ये तीनों ही पुस्तकें या तीनों ही ग्रंथ जो हैं हिंदी साहित्य के लिए विशेष महत्वपूर्ण ग्रंथ है। इसके साथ साथ मध्यकालीन धर्म साधना, सूर और उनका काव्य, नाथ संप्रदाय, कबीर, मेघदूत, एक पुरानी कहानी और साहित्य मीमांसा भी इनके प्रमुख समीक्षात्मक ग्रंथ है। उसके बाद उपन्यास को अगर देखें तो उपन्यास में बाणभट्ट की आत्मकथा, पुनर्नवा, चारु चंद्रलेख और अनामदास का पोथा इनके प्रसिद्ध उपन्यास है। निबंधों की अगर बात करें तो निबंध संग्रह है इनके अशोक के फूल, विचार प्रवाह, कुटज, विचार और वितर्क और कल्पलता, ये इनके महत्वपूर्ण निबंध संग्रह हैं। यानी ऐसी पुस्तक जिसमें कई सारे निबंधों को संकलित किया गया है, जैसे अशोक के फूल, इसमें अशोक के फूल नामक निबंध तो है ही, इसके साथ साथ और भी कई निबंधों को शामिल किया गया है और महत्वपूर्ण होने के कारण अशोक के फूल नाम से उसको शीर्षक दिया गया है। यही होता है निबंध संग्रह, यानी कई सारे निबंधों को इकट्ठा करके एक पुस्तक के रूप में उसे प्रकाशित करवाना और उसमें से किसी निबंध विशेष को शीर्षक के रूप में उसका नाम प्रयोग करना। तो इनके जो निबंध संग्रह हैं वो बहुत महत्वपूर्ण निबंध संग्रह हैं। निबंध के क्षेत्र में अपना विशेष स्थान ये रखते हैं। ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं जो इन्होंने हिंदी साहित्य को प्रदान की है। इसके बाद पुरस्कार और सम्मान की अगर बात करें तो इन्हें साहित्य अकादमी द्वारा पुरस्कार दिया गया, वो कब दिया गया? 1973 ईस्वी में। इसके साथ साथ भारत सरकार द्वारा इन्हें पद्म भूषण भी प्रदान किया गया, जो कि उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में इनको दिया गया या पद्म भूषण से इन्हें सम्मानित किया गया। तो ये प्रमुख पुरस्कार और सम्मान है जो इनको प्राप्त, प्रदान किए गए या इनको प्राप्त हुए। इसके पश्चात इनके साहित्य की विशेषताओं की अगर बात करें, देखिए हम इनके निबंधों को ध्यान में रखते हुए विशेष तौर पर इनके साहित्य की विशेषताओं के बारे में यहाँ चर्चा कर रहे हैं। तो इसमें सबसे पहले प्राचीन और नवीन का समन्वय। देखिए द्विवेदी जी का जो निबंध लेखन है उसमें प्राचीन और नवीन दोनों का सुंदर सामंजस्य इन्होंने किया है। जो हमारे प्राचीन दर्शन है, जो जीवन का आधार है, प्राचीन ज्ञान विज्ञान है, उनके सिद्धांतों को तो इन्होंने शामिल किया ही है। दूसरी ओर जो आधुनिक जीवन मूल्य हैं उनको भी शामिल करने में इन्होंने कोई परहेज नहीं किया। अर्थात इनके जो निबंध हैं या इनका जो साहित्य है उसमें प्राचीन सांस्कृतिक जीवन मूल्य और जो आधुनिक जीवन के आधार है या जीवन मूल्य है या जो जीवन के सिद्धांत है, उन दोनों को समन्वय किया है, इकट्ठा किया है, समानता प्रदान की है।
दूसरा जो हमारा यहाँ पर पॉइंट है वो है विषयगत विविधता, यानी जो विषय लिया है किसी एक विषय से ये बंधे हुए नहीं रहे, उसमें विविधता देखी जा सकती है। विविधता कहाँ पर? कहीं पर इन्होंने संस्कृति का समावेश किया है तो कहीं साहित्य को आधार बनाया है, इसके साथ साथ कहीं ज्योतिष को भी अपने लेखन का आधार बनाया है। अगर इनके निबंधों की बात करें तो इनके निबंधों में भी विविधता देखी जा सकती है। मुख्यतः इन्होंने दो प्रकार के निबंधों की रचना की है, विचारात्मक निबंध और आलोचनात्मक निबंध। दोनों ही प्रकार के निबंध अपने आप में विशेष स्थान रखते हैं, विचारात्मक विचारात्मक निबंध और इसके साथ साथ आलोचनात्मक। दोनों ही निबंध महत्वपूर्ण है। जो विचारात्मक निबंध है, इन निबंधों में जो मुख्य भाव है वो या तो दार्शनिक, दार्शनिकता से जुड़ा हुआ है, दर्शन से जुड़ा है या समाज से। यानी विचार पर किस पर किया है इन्होंने, या तो हमारी जो दर्शन है उसके तत्वों को शामिल किया है, दूसरा जो सामाजिक जीवन है या समाज की जो विचारधाराएँ हैं, जीवन से संबंधित जो विचारधाराएँ हैं, उनको इसमें शामिल किया है। और जो आलोचनात्मक निबंध है, इन निबंधों में साहित्य के विभिन्न अंगों का शास्त्रीय दृष्टिकोण से विवेचन किया है। इसके साथ साथ साहित्यकारों की जो कृतियां हैं, जो उनके द्वारा किया गया लेखन है, उस पर भी अपना आलोचनात्मक दृष्टिकोण से जो विचार है वो प्रस्तुत किए हैं। यानी एक तो शास्त्रीय जो साहित्य के विभिन्न अंगों का शास्त्रीय दृष्टिकोण से विवेचन और दूसरा जो अन्य लेखकों के द्वारा लिखी गई कृतियां हैं उन पर अपना आलोचनात्मक दृष्टिकोण प्रस्तुत किया है। तो इन्होंने किसी एक विषय से बंद कर लेखन कार्य नहीं किया, अपितु इनके लेखन में विविधता देखी जा सकती है। इसके साथ साथ प्रकृति से भी ये जुड़े रहे हैं, जैसे कि मैंने अभी बताया था अशोक के फूल, इसके साथ साथ इनका और भी है निबंध शिरीष के फूल। तो इनको, इनके शीर्षक को देखकर ही हमें लगता है, जो हम इनका हमारे सिलेबस में है देवदारू, इस शीर्षक को देखकर ही हम समझ सकते हैं कि ये प्रकृति से कितने जुड़े हुए हैं या प्रकृति से कैसा इनका संबंध है या लगाव है। उसके बाद हम ले सकते हैं जो पॉइंट है वो है राष्ट्रीय भावना। देखिए जो द्विवेदी जी हैं ये एक सच्चे राष्ट्रीय राष्ट्रवादी साहित्यकार कहे जा सकते हैं। ये मानते हैं कि हम जिस देश में उत्पन्न हुए हैं या पैदा हुए हैं हमें उसके प्रति प्रेम भाव रखना चाहिए और अगर आवश्यकता पड़े तो उसके लिए अगर अपना जीवन भी न्योछावर करना पड़े तो भी हमें उससे कोई परहेज नहीं करना चाहिए। उन्हें हमारी भारत माता का कण कण अपना नजर आता है और वो अपनी इस जन्मभूमि से जुड़े रहना चाहते हैं और उनका ये जुड़ाव इनके निबंधों में या इनके लेखन में भी देखा जा सकता है। उसके पश्चात है ईश्वर में आस्था।
देखिए, ईश्वर के प्रति जो इनके विचार हैं कुछ कुछ कबीर के समान है, क्योंकि कबीर पर इनको जो पीएचडी की मानद उपाधि मिली थी वो कबीर के लिए ही इनको मिली थी। तो कुछ कुछ इनके जो विचार हैं वो कबीर से मिलते जुलते हैं। ये मानते हैं कि कोई ऐसी शक्ति है जो इस सृष्टि का संचालन कर रही है, जहाँ से इस सृष्टि की उत्पत्ति हुई है, और वो ईश्वर अनादि है, अनंत है, निर्गुण और निराकार है। यानी उस ईश्वर की उपस्थिति को हम कण कण में महसूस कर सकते हैं। तो ये ईश्वर में आस्था रखते हैं, लेकिन उस ईश्वर में जो कण कण में व्याप्त हैं। उसके बाद भारतीय संस्कृति का गुणगान, जैसे कि राष्ट्रीय भावना में हमने जाना कि भारत भूमि से ये प्रेम करते हैं, उसी में हम ये बता सकते हैं कि ये भारतीय संस्कृति का गुणगान करते हैं। किसके माध्यम से? अपने लेखन के माध्यम से। ये मानते हैं कि भारत की जो संस्कृति से जुड़ी हुई विरासत है वो बहुत विशाल है और ये संपूर्ण संसार के लोगों का मार्गदर्शन कर सकती है। जो भारतीय संस्कृति है उसको हमें त्यागना नहीं चाहिए, क्योंकि आधुनिकीकरण के कारण हम अपनी संस्कृति को, हमारी परंपराओं को भूलते चले जा रहे हैं, लेकिन हमें उनका त्याग नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें भारतीय संस्कृति के विकास पर ध्यान देना चाहिए, उसको विकसित करना चाहिए। उस उन इसके लिए उन्होंने अपने लेखन के माध्यम से हमारी भारतीय संस्कृति के सभी पहलुओं पर प्रकाश डाला है, क्योंकि वो मानते हैं कि हमारी भारतीय संस्कृति वर्तमान में भी लोगों को आगे बढ़ने का या जीवन में, जीवन के मार्ग को सशक्त बनाने का कार्य कर सकती है। ये ऐसा उनका मानना है। उसके बाद है मानवतावाद का प्रतिपादन। देखिए, द्विवेदी जी सच्चे अर्थों में एक भारतीय थे, क्योंकि वो भारत भूमि से अपने प्रेम को अभिव्यक्त करते हैं और भारत भूमि की जो मुख्य मानवतावादी विचारधारा है वो क्या कहती है? वसुधैव कुटुंबकम, यानी संपूर्ण विश्व एक कुटुंब है, और इसी को इन्होंने भी अपना आदर्श बनाया है। किस विचारधारा को? वसुधैव कुटुंबकम की विचारधारा को, यानी संपूर्ण मानव जाति आपस में भाईचारे से अपना जीवन व्यतीत करे, तभी क्या हो सकता है, मानव का कल्याण संभव है। जो मानव है उसको वो ईश्वर की एक श्रेष्ठ कृति मानते हैं, रचना मानते हैं। ये मानते हैं कि जो मानव है वो ईश्वर के द्वारा बनाई गई एक सुंदर रचना है और हमें जो मानव जाति है उससे प्रेम करना चाहिए। सभी जो जाति संसार में जो भी जितनी भी जातियाँ हैं, जो लोग हैं, अलग-अलग विचारधाराओं के लोग हैं, अलग-अलग देशों के लोग हैं, सभी को एक दूसरे के प्रति प्रेम का भाव रखना चाहिए। इससे क्या होगा कि जो विश्व है वो एक कुटुंब के रूप में स्थापित हो जाएगा, विश्व में भाईचारे की भावना की स्थापना होगी। तो इस प्रकार से वो अपनी जो मानवतावादी विचारधारा है उसका प्रतिपादन करते हैं और मानव प्रेम के भाव को प्रकट करते हैं।
उसके बाद है भावात्मक एवं विचारक, विचारात्मकता। देखिए, भावात्मकता में अगर हम देखें तो भाव तो प्रधान है ही, लेकिन इसके साथ साथ विचारों को भी महत्व दिया है। दोनों ही बातें यहाँ पर, क्योंकि एक ललित निबंधकार हैं और जो हम देवदारू इनका निबंध करेंगे वो भी एक ललित निबंध है, भावनाओं पर आधारित निबंध है। तो इसीलिए हम देखें तो इन्होंने संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश कई सारी भाव बातों को इस जो भाषाएँ हैं उनको इसमें शामिल किया। वो क्यों शामिल किया है? सभी की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए, केंद्र में रखते हुए, हमारे भारतीय इतिहास, दर्शन, संस्कृति, धर्म आदि के बारे में वो बहुत अच्छे से जानते थे। इसके प्रति जो उनकी भावनाएँ हैं उनको भी उन्होंने अपने निबंधों के माध्यम से अभिव्यक्त किया है। और इसके साथ साथ जो आधुनिक विचारधारा है, जो तत्कालीन समस्याएँ हैं, जो हमारे आसपास जुड़ी हुई व्यक्तिगत जीवन का उद्घाटन है, उस पर भी इन्होंने अपने विचारों की अभिव्यक्ति की है। तो हम अगर देखें तो इनके निबंध भाव और विचार दोनों से सरोबार है या दोनों ही जो तत्व है उनको इन्होंने निबंधों में शामिल किया है। ईश्वर में आस्था ये दोबारा से रिपीट हो गया है, आप इसे छोड़ सकते हैं। उसके बाद अगर भाषा शैली की हम बात करें तो भाषा के इन्होंने दो रूपों को अपनाया है। दो रूप कौन से हैं भाषा के? एक जो रूप है वो है प्रांजल, प्रांजल व्यवहारिक भाषा, और जो दूसरी भाषा है वो कौन सी है? वो है संस्कृत निष्ठ शास्त्रीय भाषा। तो जो संस्कृत निष्ठ शास्त्रीय भाषा है ये दूसरी भाषा है। पहली भाषा कौन सी है? पहला रूप कौन सा है? प्रांजल। और दूसरा कौन सा है? संस्कृत निष्ठ शास्त्रीय भाषा। जो प्रांजल व्यवहारिक भाषा है इसमें उन्होंने उर्दू और अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग किया और ये सामान्य निबंधों के लिए है, यानी यहाँ पर उर्दू भी है और इसके साथ साथ अंग्रेजी भी है, अंग्रेजी। और ये, ये दोनों भाषाएं कहाँ पर प्रयोग की है? जहाँ पर इन्होंने सामान्य निबंधों की रचना की है, उसके लिए इन्होंने उर्दू और अंग्रेजी भाषा से जुड़े हुए जो प्रांजल व्यवहारिक भाषा है, आम बोलचाल के लोगों के जीवन की जो भाषा है, उसको यहाँ पर इन्होंने प्रयोग किया है। और जो संस्कृतनिष्ठ भाषा की शब्दावली का प्रयोग किया है वो कहाँ पर किया है? जो सैद्धांतिक आलोचनात्मक निबंध इन्होंने लिखे थे, सैद्धांतिक आलोचनात्मक यानी आलोचना या समीक्षा जहाँ पर इन्होंने की है, उस उन निबंधों में या उस लेखन में ये भाषा कौन सी है? संस्कृत निष्ठ शास्त्रीय भाषा का इन्होंने प्रयोग किया है। इसके साथ साथ कहीं पर भी इनको पढ़कर जब जब हम इन्हें पढ़ते हैं तो कहीं पर भी हमें ऐसा नहीं लगता कि इन्होंने विदेशी शब्दावली को अपनाने से परहेज किया है। जैसे कि यहाँ पर उर्दू और अंग्रेजी की बात की है, तो इन्होंने कहीं भी विदेशी शब्दों को अपनाने से किसी प्रकार का कोई परहेज नहीं किया। उनके साहित्य में अगर गंभीर पांडित्य का प्रदर्शन होता है तो इसके साथ साथ सरस हार्दिक विचारों का भी इन्होंने निर्वाह किया है या हार्दिक विचारों को भी, हृदय से निकले हुए विचारों को भी इन्होंने शामिल किया है। इनके निबंधों में लोकोक्तियों का सुंदर प्रयोग है, मुहावरों और सूक्तियों का भी इन्होंने सुंदर प्रयोग किया है, जिससे कि निबंध में रोचकता उत्पन्न हो जाए। इसके साथ अगर शैली की बात करें तो शैली की दृष्टि से अगर देखें तो इन्होंने विशेषणात्मक शैली का प्रयोग किया है, जहाँ पर किसी एक विशेष विषय को उठाया है। लेकिन इसके साथ साथ इनके जो निबंध है, विशेष तौर पर अगर देखें जो विचारात्मक और आलोचनात्मक निबंध है, वहाँ पर इन्होंने गवेषणात्मक शैली को भी लिया है। गवेषणात्मक गवेषणात्मक शैली का तात्पर्य क्या होता है? जहाँ पर कुछ नया ढूँढने का प्रयास किया जाए, वहाँ पर गवेषणा से मतलब क्या है? कुछ नई खोज करना। तो जहाँ पर कुछ नया ढूँढने का प्रयास किया जाए, वहाँ पर गवेषणात्मक शैली आती है। और ये कौन से निबंधों में है? जो इनके विचारात्मक और आलोचनात्मक निबंध है, उसमें ये शैली देखी जा सकती है। इसके साथ साथ इन्होंने वर्णात्मक, व्यंग्यात्मक और व्यास शैली का भी सुंदर प्रयोग अपने लेखन में किया है। देखिए, व्यास व्यास शैली जो है वो कहाँ होती है? जहाँ पर किसी भी विषय को विस्तार दिया जाए, वहाँ पर व्यास शैली का प्रयोग किया जाता है उस विषय को विस्तार देने के लिए। तो इनकी जो शैली है, शैली की दृष्टि से देखें तो वो भी विविधता पूर्ण है, यानी जैसा भाव है, जैसा विचार है, उसी के अनुसार इन्होंने शैली का प्रयोग अपने लेखन के लिए किया है। तो ये आज हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंधों के साहित्य के बारे में हमने जाना, उसकी विशेषताओं के बारे में जाना, उनके जीवन से हमने परिचय कर, किया और उम्मीद करती हूँ कि मेरे द्वारा बताया गया ये प्रश्न आप बहुत अच्छे से समझ पाए हो और पेपर में भी अगर आपके पास ये आता है तो आप इसे बहुत अच्छे से और सुंदर तरीके से लिखोगे। तो इसी के साथ अगर वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करें और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।